Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आइए जानते हैं आपके पार्टनर की current feelings आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर क्या है। करंटली आपके पार्टनर आपके बारे में, इस रिलेशनशिप के बारे में आज क्या सोचने वाले हैं। आपके पार्टनर का थॉट प्रोसेस आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर आज किस तरह का होगा, आइए जानते हैं आपके पार्टनर की current feelings आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर आज किस तरह की रहने वाली हैं। तो पहला कार्ड यहाँ पर सेवन ऑफ वॉइसेस का कार्ड है। The next card over here is the moon का कार्ड है। The next card over here is the devil का कार्ड है। The next card over here is ten of materials का कार्ड है। The next card over here is the fool का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर सेवन ऑफ मटीरियल्स का कार्ड है। आज की जो ये रीडिंग है ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है, आप सबके साथ कहीं ना कहीं रेजोनेट जरूर होगी। तो यहाँ पर मैं किसी भी स्पेसिफिक ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूंगी, ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। देखिए, आज जो आपके पार्टनर है ना, वो मॉर्निंग से इस रिलेशनशिप के लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड रहने वाले हैं। आपके पार्टनर इस बात को याद करेंगे कि किस तरह से आपने हमेशा अपनी तरफ से इस रिलेशनशिप में अपना योगदान दिया। जब आपके पार्टनर आपको सपोर्ट नहीं भी कर रहे थे, वो आपके सामने अपने इमोशंस को भी नहीं खुलकर रख रहे थे, तब भी आप उनके लिए हमेशा खड़े रहे। लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया और अब उन्हें अपने आप में एक बदलाव लेकर आने की ज़रूरत है। इस रिलेशनशिप के प्रति अब सभी जिम्मेवारी उन्हें उठानी है। अब वो आपसे कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। और अगर आपके पार्टनर आप इस रिश्ते में अपना हंड्रेड परसेंट देंगे तो इस रिश्ते को अच्छा होने से कोई भी नहीं रोक सकता है। इस तरह से उनका जो मोटिवेशन है वो बना रहेगा मॉर्निंग में, और इसके लिए वो कुछ प्लानिंग करते हुए भी मुझे नज़र आ रहे हैं। आज आपके पार्टनर को ये महसूस होगा कि अगर आपके पार्टनर ने पहले ऐसा किया होता तो आज आप दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ही स्टेबल रिलेशनशिप में होते, आप दोनों की अपनी एक फैमिली होती, आप दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश होते। लेकिन आपके पार्टनर को इस बात का एहसास भी होगा कि अभी वक्त इतना भी उनके हाथ से नहीं चला गया है कि वो चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो इस चीज़ के लिए कैसे मेहनत कर सकते हैं इसके बारे में आज आपके पार्टनर सोचने वाले हैं। ठीक है, आपके जो पार्टनर हैं वो काफ़ी इमोशनल रहेंगे, लेकिन फिर भी आपके प्रति जो भी उनकी एनर्जीज हैं उसे वो कंटिन्यूसली चैनलाइज करते रहेंगे और अपनी लाइफ की जो अपोजिंग फोर्सेस हैं उन्हें समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, आपके पार्टनर आज अलग-अलग चीज़ों के बीच में कनेक्शन समझ पाएंगे। ऐसा क्यों हुआ, अभी तक उन्होंने ऐसा क्यों रिएक्ट किया, आप उन्हें क्या समझाने की कोशिश कर रहे थे, इन चीज़ों के ऊपर आपके पार्टनर फोकस करने वाले हैं। लेकिन जब आपके पार्टनर की इस तरह की एनर्जीज चेंज होती है ना, तो जो भी थर्ड पार्टी सिचुएशन है ना आपके पार्टनर के अराउंड, वो एक्टिव हो जाती है। इस थर्ड पार्टी को पता लग जाता है कि आपके पार्टनर ना कुछ डिफरेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। आज जब ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर से बात करेगी तो इस थर्ड पार्टी को ना एक इनसिक्योरिटी फील होगी। इस थर्ड पार्टी को ऐसा लगेगा कि आपके पार्टनर ना कोई ना कोई चेंज ज़रूर अपनी लाइफ में लेकर आ रहे हैं और उनसे कुछ चीज़ें ज़रूर छुपाई जा रही हैं। इस थर्ड पार्टी को ऐसा फील होगा, ठीक है। और ये थर्ड पार्टी को ऐसा लगेगा कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी को बैक स्टैब करने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये थर्ड पार्टी ऐसा कुछ तो अपनी लाइफ में नहीं होने देना चाहेगी, तो ये आज कोई दोबारा से कोई गलत कर्मा क्रिएट करती हुई नजर आ रही है जिसमें ये आपके पार्टनर की एनर्जीज को उलझाने की कोशिश करेगी। और आपके पार्टनर ना दिन में तो बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड रहेंगे, लेकिन रात को उनकी एनर्जीज में एक टर्बुलेंस नज़र आ रहा है। रात के टाइम पर उनकी एनर्जीज में एक डिस्टर्बेंस नज़र आ रही है जो इस थर्ड पार्टी द्वारा क्रिएट की जाने वाली है, जिसकी वजह से आपके पार्टनर को आज सारे दिन की प्लानिंग का कोई फल नहीं मिलेगा। रात के टाइम पर आपके पार्टनर रोकर सोने वाले हैं। इस तरह से ये थर्ड पार्टी कुछ नेगेटिविटी जनरेट करेगी। ये एनर्जीज यहाँ पर क्लियरली नजर आ रही हैं, ठीक है। तो अब ये थर्ड पार्टी को ही एलिमिनेट करना बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए आज आप कमेंट सेक्शन में eliminate third party with a cross sign ज़रूर लिखिएगा, ताकि ये थर्ड पार्टी की एलिमिनेशन की एनर्जीज किसी तरीके से चैनलाइज हो पाए, क्योंकि ये थर्ड पार्टी बार-बार ऐसी चीज़ें क्रिएट करने की कोशिश करती है जिससे कि आप दोनों के बीच का जो गैप है वो बढ़ता ही चला जाता है। आप दोनों कभी भी अपने आप को एक दूसरे के सामने एक्सप्रेस कर ही नहीं पाते हैं। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा eliminate third party with a cross sign, okay. तो आइए जानते हैं कि डिवाइन आपको आपके इस रिश्ते के लिए क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। डिवाइन की क्या गाइडेंस है आपके लिए, आइए जानते हैं। यहाँ पर गाइडेंस है रिगेन योर फोकस का कार्ड है। डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं, इस रिश्ते के प्रति अपने फोकस को बनाइए, ठीक है। ये रिश्ता आपका है, आपसे ये रिश्ता कोई नहीं छीन सकता है। आपको पता होना चाहिए कि आपके गोल्स क्या हैं इस रिश्ते को लेकर। आप सिचुएशन के अकॉर्डिंग अपने इस रिश्ते की प्रायोरिटी को चेंज नहीं कर सकते हैं। कभी आप कहते हैं कि आपको इस रिश्ते में रहना है, कभी आप कहते हैं आपको इस रिश्ते में नहीं रहना है। आप अपने पार्टनर की एनर्जीज के अकॉर्डिंग अपनी एनर्जीज को चेंज मत कीजिए।
उससे ये रिश्ता धीरे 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 आपके हाथ से फिसलता चला जाएगा, ठीक है। अपना फोकस बनाइए इस रिश्ते के ऊपर। उसके लिए आपको बेसिकली जानने की ज़रूरत है कि आपके इस रिलेशनशिप में एक्चुअली हो क्या रहा है, इस रिश्ते की ब्लॉकेजेस क्या हैं, उन ब्लॉकेजेस को आप किस तरह से ओवरकम कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए रात को डिटेल्ड रीडिंग आपकी लव लाइफ के ऊपर रात को साढ़े नौ बजे इसी चैनल पर मैं पोस्ट करती हूँ, उस वीडियो को ज़रूर देखिए, आपको आपके रिश्ते की सच्चाई समझ आ जाएगी। बाकी आप बहुत समझदार हैं, समझदारी से आज की एनर्जीज को चैनलाइज कीजिएगा। Have a great day today. God bless you all. Take care of your health. See you soon.